Are you sure about that?
O sorry दोस्तों, मैंने भूल गया था कि मेरे को कुछ बोलना है। और तो सॉरी दोस्तों, welcome to Tech Bro channel. And आज मैं एक आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। तो आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि इस टॉपिक को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि सभी एंड्रॉयड यूज़र्स को जानना चाहिए इसके बारे में। कभी भी मैंने इस टॉपिक को ट्रेंडिंग में नहीं देखा यूट्यूब पे, लेकिन ट्रेंडिंग में होना चाहिए। आप लोग शेयर करोगे तभी तो ट्रेंडिंग में आएगा ना। तो आज हम बात करेंगे कि Android thumbnails होता क्या है और इससे क्या क्या नुकसान होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आते हैं कि Android thumbnails होता क्या है। तो देखिए दोस्तों, जब आप आपकी फ़ोन की गैलरी ओपन करते हो ना, तब आप क्या देखते हो? आपकी फ़ोटो वीडियो, और जो आपने जो फ़ोटो वीडियो शूट किया या फिर आपने जो फ़ोटो वीडियो आपके फ़ोन में सेव करके रखा है, ठीक है, तो उसका छोटा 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 आइकन आपको गैलरी में दिख जाता है। वो जो छोटा छोटा आइकन होता है ना दोस्तों, उसको ही कहते हैं thumbnails, ठीक है। हमारे एंड्रॉयड फ़ोन की thumbnails, उसको ही कहते हैं Android thumbnails. तो इस thumbnails से तो हमारी कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, thumbnail शो कर रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एक प्रॉब्लम है दोस्तों। तो अभी आता है नुकसान क्या है, ठीक है, अभी ये पॉइंट में आते हैं। तो दोस्तों नुकसान ये है कि वो जो thumbnails होता है ना, उस thumbnails की एक थंबनेल डेटा हमारे स्टोरेज में क्रिएट हो जाता है। DCIM folder के अंदर आपको वो फोल्डर दिख जाएगा, वो जो थंबनेल डेटा है उसको आप देख सकते हैं शो हिडन फाइल्स ऑन करके फाइल मैनेजर में, ठीक है। तो उसकी जो साइज़ होता है ना दोस्तों, उसका साइज़ बहुत ही ज़्यादा होता है। कभी कभार तो ऐसा हो जाता है कि 1 से 2 GB तक हो जाता है उसकी साइज़। तो इसका परमानेंट सोल्यूशन क्या है, इसको हम कैसे परमानेंटली हटाएं, तो इसके लिए मैं आज इस टॉपिक को लेकर आया हूँ। तो चलिए दोस्तों मेरे फ़ोन की स्क्रीन पर और देखते हैं कैसे हम इसको रिमूव कर सकते हैं।
पहले आपको एक फाइल मैनेजर डाउनलोड करना होगा, सिंपल सा एक फाइल मैनेजर, ठीक है, CX file explorer. यहाँ पे आप जो देख रहे हो इस फाइल मैनेजर को आपको डाउनलोड करना होगा। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दे दूँगा। इसका साइज़ बहुत ही छोटा है। तो उसके बाद आपको इस फाइल मैनेजर में जाके यहाँ पे ये मैंने रीनेम करके रखा है इस फाइल मैनेजर को, मैं यही फाइल मैनेजर यूज़ करता हूँ। तो मेन स्टोरेज में जाकर यहाँ पे एक जो 3 लाइन है, ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे एक ऑप्शन है शो हिडन फाइल्स, ठीक है, तो इसको आपको ऑन कर देना है। और फिर उसके बाद DCIM folder के अंदर जाइए और फिर आपको दिख जाएगा ये फोल्डर, ठीक है। तो इसका जो साइज़ है अभी आप देख सकते हो, मेरे फ़ोन में फ़ोटो ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका साइज़ कितना ज़्यादा है, 259 MB का है। तो उसके बाद दोस्तों इस फोल्डर को आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। डिलीट करने के बाद आपको यहाँ पे जो 3 dot दिख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक जो न्यू ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करके आपको फाइल पे क्लिक करना है। और उसके बाद आपको मैं जैसा जैसा लिख रहा हूँ वैसा वैसा आप लोगों को लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखना है thumbnails, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल ऐसा आप लोगों को लिखना है। लिखने के बाद आप लोगों को सेव कर देना है। बस आपको बस इतना ही कर देना है और उसके बाद आप इस फाइल मैनेजर को डिलीट कर सकते हो, अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो ये जो फाइल है ये फाइल उस फोल्डर को दोबारा से क्रिएट नहीं होने देगा, ठीक है। तो यही है इसका परमानेंट सोल्यूशन। तो बस इतना ही था आज का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you for watching.